Hello dear students, CRPF में जो वैकेंसीज आ चुकी हैं, head constable और asi स्टेनो के वैकेंसीज हैं, तो किस तरह से इसमें फॉर्म भरेंगे वही आज आपको बताएंगे। बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। फॉर्म भरने का जो लिंक है हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। आपको बता दें फॉर्म भरने की आखिरी डेट जो है 25 जनवरी 2023 है, तो जल्दी से भर लीजिएगा। फॉर्म भरने से पहले यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है, आप चाहें तो इन्हें पढ़ सकते हैं, एडवर्टीजमेंट भी पढ़ सकते हैं। फॉर्म भरने के लिए आपको सबसे पहले रजिस्टर करना होता है, इसे रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर नोटिफिकेशन आएगा, इसे क्लोज कर देंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर अब आपको रजिस्ट्रेशन की डिटेल देनी होगी। जैसे कि पहला है post apply details, post name यहाँ पर देख लेंगे आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पर दो पोस्ट हैं, assistant sub inspector steno, head constable, जिसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उसे चुन लेंगे। पोस्ट नेम सेलेक्ट करने के बाद पोस्ट कोड ऑटोमेटिकली आ जाएगा। यहाँ पर कैंडिडेट या एप्लीकेंट फुल नेम, अपना पूरा नाम अपने टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग भरेंगे, यहाँ पर कैपिटल लेटर्स में। उसके बाद मोबाइल नंबर जो वर्किंग में हो आपका चालू हो, कंफर्म मोबाइल नंबर में फिर से भर देंगे। अल्टरनेट कोई दूसरा मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो कोई कंपलसरी नहीं है। यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी भरेंगे, कंफर्म ईमेल आईडी में फिर से अपनी सही ईमेल आईडी भर देंगे। उसके बाद यहाँ डिक्लेरेशन पर I agree पर क्लिक करेंगे और कैप्चा कोड भरने के बाद यहाँ रीवेरीफाई पर क्लिक करेंगे। रीवेरीफाई पर क्लिक करने के बाद जो आपने डिटेल्स भरी होंगी, आपके पोस्ट का नाम, आपका नेम, आपका मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी, यहाँ पर सामने उनके बॉक्स दिया गया होगा। अगर ये सभी करेक्ट हैं तो आपको टिक करना होगा इन बॉक्सेस पर। टिक करने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट बटन मिल जाएगा। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने एक अलर्ट का पॉपअप शो होगा। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप कुछ भी एडिट नहीं कर पाएंगे। अगर सही है तो ओके पर क्लिक करें। इस तरह से यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। आपके मोबाइल पर भी एसएमएस पहुंच चुका होगा, ईमेल पर भी। इसे क्लोज पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन शो होगा। यहाँ आपको क्लिक करना है गो टू एप्लीकेशन, क्लोज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब आपको इन पार्टिकुलर्स में अपनी डिटेल फिल करनी होगी। पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, दूसरा कम्युनिकेशन डिटेल, तीसरा क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस, चौथा डॉक्यूमेंट एंड पेमेंट। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, नीचे स्क्रॉल करते हैं। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर, पोस्ट नेम और पोस्ट कोड ऑलरेडी होगा। जेंडर पर क्लिक करके जो भी आपका जेंडर है, मेल फीमेल, वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, कैलेंडर पर क्लिक करके डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर nationality, a citizen of India, इस पर टिक कर देंगे। उसके बाद रिजर्वेशन कैटेगरी, यहाँ पर आपकी रिजर्वेशन कैटेगरी क्या है, जैसे अनरिजर्व्ड है मतलब जनरल में है तो यू आर भरेंगे, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है तो E W S, O B C other backward class, S C S T, जो भी आपकी कैटेगरी हो वो सिलेक्ट कर लें। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल होगी, कैंडिडेट नेम, यहाँ पर आपका नाम होगा। उसके बाद फादर्स नेम, यहाँ पर अपने पिता का नाम भरना है जो भी आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट में हो। मदर नेम, मैरिटल स्टेटस में क्लिक कर लेंगे। मैरिटल स्टेटस में देख लेंगे आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं या विडो या विडोवर है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपका mobile email ID already fill होगी। अब आपका यहाँ पर टेस्ट सिटी प्रेफरेंस, आप जो एग्जामिनेशन सिटी है अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग भर सकते हैं। तीन यहाँ पर चॉइस दी गई है। यहाँ से आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, किस स्टेट से हैं। इस तरह से स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अपनी सिटी चूज कर लेंगे। इस तरह से बारी बारी से तीन चॉइस मांगी है, तीनों फिल कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आएगा ex serviceman detail, are you an ex serviceman, क्या आप पहले से कोई जॉब वगैरह करते थे? अगर येस तो येस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट है are you a central government servants, क्या आप सेंट्रल गवर्नमेंट के सर्वेंट रह चुके हैं? यहाँ पर नो कर देंगे, अगर हैं तो yes. Are you a children and dependent of victim killed, इस पर अगर ये है गुजरात वगैरह में जो यहाँ हुआ था उसके लिए यहाँ पर नो कर देंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद डाटा सेव सक्सेसफुली हो जाएगा, ओके पर क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप आएगी कम्युनिकेशन डिटेल। यहाँ पर आपको करस्पॉन्डेंस एड्रेस देना होगा जिससे आपसे संपर्क किया जा सके, यानी कम्युनिकेशन एड्रेस। उसके लिए यहाँ पर एड्रेस लाइन वन में अपना एड्रेस भर देंगे, जो आपका कस्बा, सिटी या जो भी विलेज हो। एड्रेस लाइन टू में आप भर सकते हैं अपना पोस्ट ऑफिस या तहसील वगैरह। कंट्री अपनी सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर स्टेट चूज कर लेंगे। सिटी डिस्ट्रिक्ट में आपका जनपद क्या लगता है और आपका पोस्टल कोड यानी पोस्ट ऑफिस का कोड क्या है वो भरेंगे। नेक्स्ट आएगा is permanent address same as correspondence address, क्या आपका वास्तविक जो पता है, स्थायी पता वो आपका करस्पॉन्डेंट एड्रेस वाला ही है? अगर ऐसा है तो येस करेंगे, अगर अलग है परमानेंट एड्रेस तो नो पर क्लिक करके इसी तरह से बारी बारी से अपना परमानेंट एड्रेस भर लेंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपका एड्रेस का डाटा सफलतापूर्वक सेव हो जाएगा, ओके पर क्लिक करेंगे। अब आएगा अगला कॉलम क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस। यहाँ पर देखिए कि क्वालिफिकेशन डिटेल मांगी गई है, यहाँ पर जो भी रिक्वायरमेंट है प्लस टू हमने बताई है। यहाँ पर आप आपको यहाँ पर टेंथ की डिटेल भरनी होगी। टेंथ का बोर्ड आपका क्या है, UP Board है, CBSE बोर्ड है, दिल्ली बोर्ड है, जो भी। ईयर ऑफ पासिंग टेंथ आपने कब पास किया। इंस्टीट्यूट नेम, इंस्टीट्यूट नेम है आपका टेंथ में देखिए मार्कशीट पर लिखा होगा आपने किस इंस्टीट्यूट से किया है, आपके कॉलेज वगैरह का नाम। उसके बाद please select any of the following, please select any of the following में आपका खुलेगा percentage, C G P A, grade of marks. आपको जो मार्कशीट पर मार्किंग दी गई है वो परसेंटेज में दी गई है, सी जी पी ए जो CBSE में चलता है वो है, या ग्रेडिंग मिली है। तो परसेंटेज अगर परसेंटेज पर चूज कर लेंगे ये तो परसेंटेज पर चूज करने के बाद मार्क्स ऑब्टेन्ड, मार्क्स ऑब्टेन्ड का मतलब कितने मार्क मिले हैं आपको, मैक्सिमम मार्क, टोटल मार्क कितने हैं वो परसेंटेज ऑटोमेटिकली आ जाएगी। उसके बाद ऐसे ही आपको ट्वेल्थ की डिटेल भरनी होगी। यहाँ पर बोर्ड, ईयर ऑफ पासिंग, आपके कॉलेज या इंस्टीट्यूट का नेम, यहाँ पर आप चूज कर लेंगे परसेंटेज, सी जी पी या ग्रेड ऑफ मार्क। उसके बाद मार्क ऑब्टेन्ड में कितने मार्क आपको मिले हैं, मैक्सिमम मार्क कितने टोटल मार्क्स थे, परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगी। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इस तरह से क्वालिफिकेशन डिटेल भी आपकी सफलतापूर्वक सेव हो जाएगी, ओके पर क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट कॉलम आएगा डॉक्यूमेंट एंड पेमेंट। यहाँ पर डॉक्यूमेंट में आपको अपना रिसेंटली पासपोर्ट साइज का फोटो अपलोड करना होगा।
उसके बाद यहाँ पर स्कैन सिग्नेचर, आपको अपना यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना होगा। उसके बाद टेंथ क्लास मार्कशीट या सर्टिफिकेट एक में ही है तो अच्छी बात है, या मार्कशीट अपलोड कर दीजिए। उसके बाद ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट या सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करनी होगी। अपलोड योर कास्ट सर्टिफिकेट, यहाँ पर आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा।
इस तरह से देखेंगे बारी बारी से सभी डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएंगे। यहाँ पर ध्यान रखिएगा फ़ोटो और सिग्नेचर का साइज 50 के बी से कम नहीं होना चाहिए और 80 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जो सर्टिफिकेट्स हैं टेंथ का, ट्वेल्थ का और कास्ट सर्टिफिकेट है, ठीक है, इनका साइज 100 के बी से कम ना हो और 300 के बी से ज़्यादा ना हो। आप व्यू पर क्लिक करके आप सर्टिफिकेट जो अपलोड किए हैं वो देख भी सकते हैं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपकी पेमेंट डिटेल दिखाएगा, यहाँ पर नेम होगा, अगर फीमेल कैंडिडेट है तो उसकी फ़ीस ज़ीरो है, मेल कैंडिडेट है या जो भी कैटेगरी का है उसकी फ़ीस यहाँ पर शो करेगी। और नीचे स्क्रॉल करेंगे, अब यहाँ डिक्लेरेशन देंगे, इस पर टिक कर देंगे, इस पर भी टिक कर देंगे। उसका जितने भी डिक्लेरेशन है इस पर टिक करने के बाद यहाँ I agree पर टिक करेंगे और ये कैप्चा कोड भरेंगे। उसके बाद प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। इस तरह से प्रीव्यू पर क्लिक करने के बाद आप अपना भरा हुआ फॉर्म टोटल देख सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करके आप अपनी सारी डिटेल मैच कर लीजिएगा, अगर सही है तो यहाँ पर देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ देखेंगे ये कॉर्नर पे क्रॉस का है साइन, यहाँ पर क्रॉस करके इसे हटा देंगे और उसके बाद फाइनली सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद I agree पर क्लिक कर देंगे। इस तरह से मैसेज आ जाएगा, your application form has been submitted successfully. Close पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म शो होगा। इसे आप प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ प्रिंट वाले बटन पर क्लिक करके इसे प्रिंट कर सकते हैं। इस तरह से आप सफलतापूर्वक फॉर्म भर सकते हैं। अगर किसी का फ़ी पेमेंट करना तो फ़ी पेमेंट भी आप अपने डेबिट कार्ड से कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर लिखिएगा।